नमस्कार और जोहार आप सभी साथियों को। जैसा कि हमने आपको शॉर्ट के माध्यम से अपडेट किया था कि नगरपालिका सेवा संवर्ग की जो परीक्षा है वो आपत्तियों के बीच आ गई है, आपत्तियों से घिर चुकी है। क्यों आपत्तियों से घिर चुकी है? क्योंकि जैसे ही विद्यार्थी परीक्षा देकर निकले परीक्षा सेंटरों से, उन्होंने कहा कि बहुत सारे जो <clears throat> बुकलेट्स थे उन पर सील नहीं थे, कुछ बुकलेट्स डैमेज थे और बहुत सारी गड़बड़ियां उन्होंने गिनाई। तो इसको लेकर देखिए JSSC को कुछ ना कुछ जवाब तो देना ही था, तो JSSC ने लोकल न्यूज़पेपर के हेल्प से आपकी तरफ कुछ पहुंचाने की कोशिश की है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या अपडेट आई है इस परीक्षा को लेकर। चलिए आ जाते हैं, देखते हैं। <clears throat> देखिए ये कह कह रही है कि झारखंड कर्मचारी आयोग यानी कि JSSC द्वारा आयोजित नगरपालिका सेवा संवर्ग की जो परीक्षा थी, है ना, जो 29 अक्टूबर रविवार को आयोजित की गई थी, उसमें गड़बड़ी होने के आरोप लगाए गए हैं जो अभ्यर्थियों ने लगाए हैं, है ना, अभ्यर्थियों ने लगाए हैं। और इसमें कह रहा है कि अभ्यर्थियों का कहना था कि कई प्रश्न पत्र में सील लगे हुए नहीं थे और कहीं कहीं सील लगे थे तो उत्तर पुस्तिका क्षतिग्रस्त थी। ठीक है, देखिए 921 पदों के लिए परीक्षा होनी थी, काफी बड़े पद थे, है ना, और इतनी बड़ी परीक्षा में छोटी सी गड़बड़ी की वजह से क्या क्या हो सकता है, कितने कितने ही विद्यार्थियों का, कितने ही अभ्यर्थियों का करियर दांव पर है। चलिए, तो इस परीक्षा में इस इंफॉर्मेशन को देखते हुए JSSC ने कुछ रिप्लाई किया है, चलिए देखते हैं। आयोग का कहना है कि जांच के बाद होगी नियम नियमानुसार कार्रवाई। <clears throat> आयोग का कहना है कि परीक्षा के दौरान उत्तर पुस्तिका में कम या क्षतिग्रस्त मुद्रण, यानी कि अगर मान लीजिए कि अगर बुकलेट डैमेज्ड है या उसमें प्रिंटिंग सही नहीं है, तो वहां प्रावधान था कि उसको बदल कर दूसरी उत्तर पुस्तिका या दूसरी क्वेश्चन बुकलेट दी जाए, है ना। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ है तो जांच इसकी होगी, जांच उपरांत यथोचित कार्रवाई की जाएगी। अगर ऐसा जांच में पाया जाता है कि अगर डैमेज्ड बुकलेट के बाद भी या अनप्रिंटेड बुकलेट्स के बाद भी अगर चेंजेस नहीं किए गए हैं तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और इन्होंने यहाँ कहा है कि समूह को सील बंद पैकेट पर रखा जाता है। ठीक है, तो ये कह रहा है कि क्वेश्चन पे सील ना होने का तो कोई सवाल ही नहीं है, जैसे जैसा कह रही है सील जो है लगे होते हैं और सील जो होती है, सील लगे जो बुकलेट्स होते हैं, क्वेश्चन बुकलेट्स या आंसर शीट्स के बारे में बात करें तो वो ऑलरेडी सील लगे हुए, यानी कि <clears throat> क्या बोलते हैं, सील लगे हुए एक पैकेट्स के अंदर बंद होती है, तो पहले उनका सील खोला जाता है, देन क्वेश्चन बुकलेट्स का सील ओपन किया जाता है। तो कह रही है JSSC का कहना है कि ऐसी कोई आशंका नहीं है। ठीक है, आगे की ओर देखते क्या कह रहा है आयोग का क्या कहना है। देखिए यहाँ तो आप समझ गए हैं कि जांच के लिए इन्होंने कहा है कि जांच होगी और अगर जांच में कुछ पाया जाता है तो उसके अकॉर्डिंग कार्रवाई भी की जाएगी। ठीक है, आयोग ने क्या कहा है कि किसी भी परीक्षा केंद्र से ऐसी कोई शिकायत नहीं मिली है, किसी भी परीक्षा केंद्र से ऐसी कोई शिकायत नहीं मिली है। ऑब्वियसली JSSC ने खुद ने सेंटर चूज किए हैं, तो JSSC क्यों ही कहेगी किसी ऐसे सेंटर से हम लोगों को कोई कंप्लेन मिली है।
देखिए तो ये ये क्या अपनी सफाई में क्या कहती है कि सीलबंद कार्टून और स्टैटिक दंडाधिकारी और केंद्राधीक्षक यानी कि सेंटर सुपरिटेंडेंट के सामने इनको ओपन करके दिखाया गया कि सारे सील्स है कि नहीं। ये कह रहा है परीक्षार्थियों के समक्ष खोला जाता है। आपको पता है कि सारे सील्स जो होते हैं वो परीक्षार्थियों के सामने ही खोले जाते हैं और वन बाई वन सभी को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। आगे देखते हैं। <clears throat> कह रही कि खुला पैकेट रहने की कोई सूचना प्राप्त नहीं हुई है, ठीक है, तो इसलिए गोपनीयता का भंग होने का कोई प्रश्न नहीं उठता। गोपनीयता भंग होने का कोई प्रश्न नहीं उठता, यानी कि JSSC सिरे से नकार रही है कि ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। तो देखिए अब ऐसा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, है ना, वो कहते हैं कि <clears throat> कि जब आप सामने से कुछ देखते हैं ना तो नज़ारा कुछ और होता है, ठीक है। तो अगर विद्यार्थी हैं आप और सामने से आप देख कर आए हैं कि क्या नज़ारा है, तो आप कैसे मान सकते हैं इन बातों को? अगर देखिए विद्यार्थियों ने ही तो कहा ना कि हाँ धांधली हुई है, पेपर में कुछ गड़बड़ी हुई है, तो अगर अगर आपको लगता है कि पेपर में कुछ गड़बड़ी हुई है, आप प्रत्यक्षदर्शी हैं, तो आपत्ति दर्ज कीजिए ताकि परीक्षा को साफ तौर पर कराया जा सके। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, देखिए अभी सीक्वेंस में बहुत सारी परीक्षाएं बची हुई हैं। अगर एक परीक्षा में आपने आवाज नहीं उठाई तो अगली परीक्षाओं में भी यही हाल रहेगा, ठीक है। तो I hope आप सारी जानकारी को समझ चुके होंगे। आप अपने हक की लड़ाई लड़ें, है ना, इस आपत्ति को दर्ज करें और अगर परीक्षाओं में गड़बड़ी हुई है तो री एग्जामिनेशन के लिए आवाज उठाएं। I hope आप सारी जानकारियों को समझ चुके होंगे। आगे और भी अपडेट्स हम लोग आपको देते रहेंगे। आप लोग से मिलेंगे अगले सेशन में। Thank you आप सभी को।